नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज हम आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं, जो कि 13.2 का एक नया अपडेट अभी-अभी आया हुआ है। और इस अपडेट में आपको दो नए अपडेटों के बारे में जानकारी मिलेगी कि पोषण ट्रैकर ऐप में क्या कुछ बदलाव किया गया है, क्या कुछ सुधार किया गया है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप में अभी बहुत कुछ सुधार होना बाकी है, जैसे कि टीएचआर वाली जो प्रॉब्लम है वो अभी आंगनबाड़ी बहनों को देखने को मिलती है। और पिछली अपडेट में भी आप लोग देखे होंगे 13.1 की जो अपडेट आई थी, जिसमें कि होम विजिट जो शेड्यूल है यानी गृह भ्रमण का जो उसमें डेटा सबमिट करते होंगे तो आप लोगों को वहाँ पे भी परेशानी हो रही थी। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि जो पोषण ट्रैकर ऐप की ये नई अपडेट आई है 13.2, इस-, इसमें क्या कुछ आपको बदलाव देखने को मिल सकता है। तो वीडियो में आप लोग कंटिन्यू बने रहिए, वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और जो भी आंगनबाड़ी बहनें इस चैनल पर नई आई हैं, उन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकती हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आप लोग क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद एरो पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं 13.2 का न्यू वर्जन अभी अभी आया हुआ है। तो चलिए हम लोग सिंपली पहले इसको अपडेट कर लेते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं कि दो बदलाव जो है इसमें किया गया है, माइनर बग फिक्सेस और कोड ऑप्टिमाइजेशन। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसको अपडेट कर लेते हैं। यहाँ पे ये पोषण ट्रैकर ऐप अपडेट हो चुका है, आप लोग भी अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद सिंपली हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पे इस बात को जानने वाले हैं कि जो पोषण ट्रैकर ऐप में होम विजिट शेड्यूल का जो ऑप्शन था, जैसे कि आप लोग यहाँ पे, अ, जो भी, अ, रिकॉर्ड यहाँ पे आप लोग सबमिट करते थे उसका रिकॉर्ड यहाँ पे, अ, तीन बार चार बार रिकॉर्ड सबमिट करने के बाद ही यहाँ पे हट पाता था। लेकिन हम यहाँ पे इस अपडेट को करने के बाद सबसे पहले होम विजिट में ही आए हैं और यहाँ पे, अ, जो आज की तारीख है उसको डालेंगे और सबमिट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि मैसेज आ गया, रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हुई। और यहाँ पे देख सकते हैं कि एक ही बार में ये जो पोषण ट्रैकर ऐप की होम विजिट वाली कैटेगरी है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है, यानी सबमिट हो चुकी है। और आप लोग देख ही पा रहे थे पिछली अपडेट में जो होम विजिट शेड्यूल था उसमें पॉपअप मैसेज चेंज किया गया था, लेकिन अब आप लोग यहाँ पे आसानी से एक ही बार में जो भी लाभार्थी हैं उनका यहाँ पे होम विजिट कर पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दूसरा होम विजिट कर रहे हैं और दूसरा होम विजिट करने के बाद भी यहाँ पे एक ही बार में ये, अ, जो होम विजिट है वो क्लियर हो चुका है। चलिए अब देर वाले ऑप्शन में भी चल के देख लेते हैं। तो देर वाले ऑप्शन में अभी कोई सुधार नहीं किया गया है, जैसा का तैसा है।
तो आप लोग होम विजिट शेड्यूल को लेकर काफ़ी परेशान थी, तो, तो अब आप लोग यहाँ से आसानी से किसी भी लाभार्थी का होम विजिट आसानी से कर सकते हैं। और चलिए आगे चलते हैं। जैसे कि यहाँ पे वेरीफाई आधार वाला ऑप्शन है, इसको ओपन करते हैं। इसको जैसे ही आप लोग ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको एक नया चीज़ देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे। जैसे कि पहले यहाँ पे क्या था कि जो भी लाभार्थी का नाम दिखा रहा था उसमें यहाँ पे हम लोग पता नहीं कर पा रहे थे कि वो बच्चा किस कैटेगरी का है या फिर वो लाभार्थी महिला किस कैटेगरी के है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार वेरीफाई में यहाँ पे जो लाभार्थी का नाम दिया गया है उसके नीचे ही उस कैटेगरी का नाम लिख दिया गया है कि यहाँ पे ये गर्भवती महिला है, ये 0 से छः मंथ के बच्चे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार का ये नया चेंजिंग किया गया है। तो ये काफ़ी अच्छी अपडेट है। यहाँ पे अब आप लोग आसानी से पहचान कर सकते हैं कि किस कैटेगरी के बच्चे हैं या किस कैटेगरी के लाभार्थी हैं। जैसे कि यहाँ पे ये जो आइकन दिखा रहा है इसमें कोई चेंजिंग नहीं किया गया है, सेम आइकन है, बट यहाँ पे नाम के साथ और उम्र के साथ यहाँ पे उस बच्चे का डिटेल्स दिखा रहा है। और उसके बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है इस पर आप लोग क्लिक कीजिएगा। और जैसे कि यहाँ पे ए डब्ल्यू सी उपयोगकर्ता यानी ए डब्ल्यू सी एक्टिविटी का जो ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर कई आंगनबाड़ी बहनों को परेशानी हो रही थी कि जो भी ए डब्ल्यू सी उपयोगकर्ता है यहाँ पे ओपन करने के बाद एरर लिख के दिखा रहा था, तो यहाँ पे भी ये समस्या ठीक हो चुकी है। ए डब्ल्यू सी उपयोगकर्ता में जो भी सेविका सहायिका ए एन एम और जो भी आशा है उनका यहाँ पे नाम भरा जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि उनका नाम यहाँ पे सभी चीज़ भरी हुई है। आप लोग अगर नहीं भरे हैं तो इसको जाके आप लोग ज़रूर भर लीजिएगा। और बात बाकी poshan tracker App में और भी कोई चेंजिंग नहीं दिखा, जो दो नए जानकारी थी हमने आपको इस वीडियो में बता दिया है। आप लोगों को आज की ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। और आप लोगों को poshan tracker App से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, जिसका मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।